Welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में आपके लिए प्लाजो में किस तरह से Elastic को अटैच करते हैं। ये प्लाजो ये ओनली ये प्लाजो पैंट नहीं है तो मैंने देखिए इस तरह से अटैच किया। तो फ्रेंड, इस Elastic को आप किस तरह से कट करेंगे? सबसे पहले तो आपके पास कमर का नाप होना चाहिए, ठीक है? तो कमर का नाप, जैसे मेरे पास कमर का नाप है, कमर आप शर्ट वाली कमर नहीं लेंगे, जहाँ पे आप सलवार बांधते हैं वो वाली कमर, ठीक है? तो आपने इस स्टेप चारों साइड से गोल रखना है, ठीक है? तो जितनी भी आपकी लेंथ है, मुझे इसकी लेंथ दी है कस्टमर ने थर्टी फोर, तो थर्टी फोर में मैंने यहाँ पे माइनस मैंने यहाँ पे छः किया है, तो यहाँ पे आया है ट्वेंटी एट, ठीक है? तो वो मार्जिन में भी चला गया, हमें यहाँ पे ट्वेंटी सेवन तक तैयार चाहिए, ठीक है? तो उसमें छः इंच कम करेंगे तो उस तरह से हमारी यहाँ पे गोलाई आ जाएगी Elastic की। तो आपने यहाँ पे रखना है आसन के पास है। इसमें हम पैंट प्लाजो की तरह कोई एक्स्ट्रा फैब्रिक ऊपर से अटैच नहीं करेंगे। मैंने यहाँ पे पहले ही साढ़े तीन इंच का मार्जिन दे रखा था और आपने इस तरह से आसन से स्टार्ट करना है इसको लगाना और आपने इसको नीचे की तरफ रखना है। Elastic लगाते बारी आपने जो ध्यान रखना है वो ये है कि आपने जो Elastic नीचे रखा है ना, आपने उसके ऊपर सिलाई नहीं लगानी है, ठीक है। आपने जो यहाँ पे हमारा एक पैड है इसकी सहायता से इसके ऊपर हम आगे को सिलाई लगाते जाएंगे, ठीक है। आपने इस तरह से आगे सिलाई लगाते जाना है और आपको ये ध्यान रखना है कि आपने बस आपने जो ये Elastic है इसके ऊपर आपने सिलाई नहीं लगानी है, ठीक है। इस तरह से आप Elastic को अंदर से खींचते जाएंगे, खींचते जाएंगे और ऊपर से आपने नीचे की तरफ इसमें सिलाई लगाने लगाना है, जैसे मैं कर रही हूँ, आपने भी सेम इसी तरह से करना है। तो फ्रेंड, क्योंकि प्लाजो पैंट में और प्लाजो में Elastic लगाने का अलग अलग मेथड होता है, क्योंकि हमारा जो प्लाजो में जाता है ना वो हम जो फ्रंट की तरफ हम आगे को उसमें बुकरम अटैच करते हैं और जो कि हमारा जो बैक साइड होता है उसमें हम Elastic अटैच करते हैं। और इसमें हमें चारों साइड जो प्लाजो वाला है, खुले वाला प्लाजो, तो इसमें हमें चारों साइड से Elastic चाहिए। तो Elastic के लिए यही है जो मैंने आपको मेथड बता दिया, आपने इसके अकॉर्डिंग ही Elastic कट करना है तो आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ, सिलाई के ऊपर आपने इस तरह से ही सीधी सीधी सिलाई लेते आना है और ऐसे अंदर से इसको खींचते जाएंगे जैसे मैं कर रही हूँ, और ऐसे ही इस तरह से आपने नीचे की तरफ इसमें सिलाई लगा देनी है। बिल्कुल आपने केयरफुल होके आपको बिल ये ध्यान रखना है कि Elastic ना आए, क्योंकि अगर Elastic आ गई तो आपको बहुत प्रॉब्लम आएगी, आपको दोबारा से दोबारा से इसकी सिलाई लगानी पड़ेगी, निकालनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए आसन के पास आपने इसको वहीं पे लाना है जहाँ से हमने Elastic लगाना स्टार्ट किया था, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ।
यहाँ पे देखिए इस तरह से यहाँ पे आपने इसको पक्का कर देना है, जिस तरह से मैं पक्का कर रही हूँ। आपने दो चार सिलाई में इसको पक्का करना है। इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से इसको पक्का कर दिया है। और आपने बाद में क्या करना है कि सिलाई को अटैच करने, ये एक्स्ट्रा थ्रेड है इसको हम कट कर देंगे। इस तरह से आपने प्लाजो को खींचना है, ठीक है। अब हम और इसके ऊपर एक सिलाई अटैच करेंगे। आपने उल्टी साइड से इसको मशीन के ऊपर रखना है और दोनों हाथों से इसने इसको खींचना है। इस तरह से देखिए जैसे मैं कर रही हूँ। यहाँ पे इस तरह से सिलाई लगानी है। आपने चुनटों के साथ इसमें सिलाई नहीं लगानी है, आपने इस तरह से इसको प्लान करना है। फ्रेंड ये सिलाई लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि अगर आप ये सिलाई अटैच नहीं करेंगे क्या पता आपका Elastic निकल भी जाए। और ये फिनिशिंग, इस सिलाई को हम फिनिशिंग के लिए भी लगाते हैं, इससे अच्छी लुक आती है। इस तरह से आपने दोनों हाथों हाथों से इसको खींचना है। ये Elastic लगाने का बहुत ही आसान सा तरीका है। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से इसको लगा दिया है। आपने ध्यान रखना है फ्रेंड, आराम से करना, आपकी सुई भी टूट सकती है इसमें। यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे कितनी फिनिशिंग के साथ हुआ है। आप भी इस तरह से अटैच कीजिए। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। Thanks.